प्यारे मित्रों एवं प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रयोगात्मक का अध्याय चार। अध्याय चार में हमको पढ़ना है अंतर्दृष्टिगोचरता एवं विभिन्न ढालों के रूप में उसका निरूपण। तो मित्रों, यहाँ पर हम अंतर्दृष्टिगोचरता को ज्ञात करने के विधियाँ, उसके तरीके, एक प्रकार से मान के चलिए कुछ न्यूमेरिकल प्रश्न है या उसका हम अध्ययन करेंगे। कुछ थ्योरेटिकल भी होगा, कुछ न्यूमेरिकल भी होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। वर्तमान समय में मित्रों एक बार फिर से वही, मित्रों लाइक और सब्सक्राइब का विशेष ध्यान रखिएगा। वर्तमान समय में युद्ध का क्षेत्र एवं स्वरूप इतना विस्तृत हो गया है कि वह एक क्षेत्र विशेष तक सीमित नहीं रहा। ऐसी स्थिति में मित्रों थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, स्थिति आप लोग इसको ठीक कर लीजिएगा। में सैनिक कार्यवाहियों के क्षेत्र का भी विस्तृत हो जाना स्वाभाविक है। राष्ट्रों की सीमाएँ एवं युद्ध क्षेत्र स्थल से होकर समुद्र तट एवं पर्वतीय क्षेत्रों तक फैली हुई हैं। जैसे हम कहते हैं ना, युद्ध इस समय हर स्थानों पे हो सकते हैं, खुला आसमान, जल, थल, वायु, हर स्थान भी युद्ध क्षेत्र में तब्दील हो चुके हैं, फैली हुई हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में कार्यवाही करने के लिए वहां ढालों का ज्ञान अति आवश्यक होता है। भाई ढाल कहाँ होगा? पर्वतीय क्षेत्रों में ही होगा। और पर्वतीय क्षेत्रों की सफलता के लिए यह भी जानना आवश्यक है कि अपने निश्चित स्थान से पहाड़ों की चोटियां दिखाई देती हैं या नहीं। इसका अध्ययन हम अंतर्दृष्टिगोचरता के अंतर्गत करते हैं। अंतर्दृष्टिगोचरता का अर्थ है कि एक स्थान से दूसरा दिखाई देता है या नहीं, अर्थात हमारे स्थान या सेना, हमारे स्थान या हमारी सेना की स्थिति जहां पर है वहां से शत्रु की सैनिक चौकी दिखाई देती है या नहीं। अंतर्दृष्टिगोचरता ज्ञात करने की विधियां, इसमें मुख्यतः तीन विधियां हैं। पहला नंबर निरीक्षण विधि, दूसरा नंबर गणना विधि जिस प्राणियों एवं ढलांशों की तुलना करके निकालते हैं, तीसरा नंबर पार्श्व खंड या खंड चित्र विधि। निरीक्षण विधि में क्या क्या होता है? मानचित्र पर स्थित समोच्च रेखाओं को देखकर एक सैनिक यह ज्ञात कर लेता है कि दोनों स्थान आपस में दृष्टिगोचर होंगे या नहीं। दो स्थान आपस में तब दिखाई देंगे जब दोनों बिंदुओं के बीच की भूमि खुली हो। ये तो आप समझ सकते हैं कि आप जो है सामने देख रहे हैं तो कोई चीज आपको दिखाई दे सकती भी है, नहीं भी दिखाई दे सकती। तो कोई चीज अगर आपको नहीं दिखाई दे सकती है तो इसका मतलब कि उसके और आपके नेत्रों के बीच में कोई अवरोध हो, तभी वो चीज आपको दिखाई नहीं देगी। ठीक है, तो देख सकते हैं किन परिस्थितियों में कोई चीज दिखाई देगी और किन परिस्थितियों में दिखाई नहीं देगी। तो पहले हम जो पढ़ रहे हैं, दो स्थान आपस में दिखाई देंगे जब जब उनके बीच में ये ये चीजें जो है स्पष्ट होंगी। दोनों बिंदुओं के बीच खुली भूमि हो और समतल हो।
दोनों बिंदुओं के बीच अवतल ढलान हो और दोनों स्थानों के बीच की जमीन नीची हो। ठीक है, तीन स्थितियों में जो है आपको सामने वाली चीज दिखाई देगी। दूसरा है, निम्न स्थितियों में दो बिंदु आपस में दृष्टिगोचर नहीं होंगे, अर्थात एक दो दोनों एक दूसरे को दिखाई नहीं देंगे, तब जब दोनों स्थानों के बीच में कोई बाधा हो। अगला नंबर, दोनों स्थानों के बीच उत्तल ढलान हो, यानी ढाल जो है ऊंचा उठा हुआ हो। तीसरा नंबर है, दोनों स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं एक रूप ढलान पर ना हो। ठीक है, या फिर ये हो सकता है कि मानचित्र निर्माण के बाद बीच में ऊंचे भवनों का निर्माण कर लिया गया हो, या जंगल उगाए हों, या गोभी भूमि पर परिवर्तन जो भी हुआ होगा, अगर कोई बाधा के रूप में आ जाती है तब स्थिति दिखाई नहीं देगी। अब देखिए गणना विधि। गणना विधि में क्या किया जाता है? गणना विधि द्वारा भी अंतर्दृष्टिगोचरता ज्ञात करने की दो विधियां हैं। पहला नंबर है प्रावण्य विधि या प्रावण्यों एवं ढलांशों की तुलना करके किन्हीं दो स्थानों की ऊंचाई अंतर तथा उनके बीच की क्षैतिज दूरी के अनुपात को प्रावण्य कहते हैं। ये तो हम लोग पहले ही अध्याय में पढ़ चुके हैं, इसके पहले के। प्रावण्य क्या होता है? ऊंचाई अंतर बटे क्षैतिज दूरी। इसमें निम्न क्रिया अपनाते हैं। सर्वप्रथम प्रथम बिंदु से मध्य बिंदु का प्रावण्य निकाला जाता है, फिर प्रथम बिंदु से अंतिम बिंदु का प्रावण्य निकाला जाता है, और दृष्टिगोचर होने के लिए प्रथम बिंदु से मध्य बिंदु का प्रावण्य प्रथम बिंदु से अंतिम बिंदु के प्रावण्य से कम होना चाहिए। यदि स्थिति इसके विपरीत है तो पहाड़ियां आपस में दृष्टिगोचर नहीं होंगी, अर्थात प्रथम बिंदु और मध्य बिंदु का प्रावण्य प्रथम और अंतिम बिंदु के प्रावण्य से अगर कम है तो पहाड़ी दिखाई देगी, अगर नहीं है तो नहीं दिखाई देगी। ठीक है, अगला है ढलांशों की तुलना करके। प्रावण्यों की तुलना के समान ही हम ढलांशों की तुलना करके भी दृष्टिगोचरता ज्ञात कर सकते हैं। यदि प्रथम बिंदु से मध्य बिंदु का ढलांश प्रथम बिंदु से अंतिम बिंदु के ढलांश से कम है तो पहाड़ियां आपस में दृष्टिगोचर होंगी, अन्यथा नहीं होंगी। इसी में अगला प्रश्न है समानुपातिक विधि। यह विधि भी प्रावण्य विधि के नियमों पर आधारित है। इस विधि में पहाड़ियों की अधिकतम ऊंचाई निकालकर यह ज्ञात कर लिया जाता है कि वे आपस में दृष्टिगोचर होंगी या नहीं। अगला है पार्श्व चित्र या खंड चित्र विधि। इस विधि में परिश्रम अधिक करना पड़ता है और इसमें समय भी अधिक लगता है। इस विधि में क्षैतिज दूरी और ऊंचाई अंतर के दो मापक बनाने पड़ते हैं। इन्हीं मापकों के आधार पर ही चित्र खींचा जाता है तथा यह देखा जाता है कि दृष्टि रेखा कहाँ से गुजर रही है। दृष्टि रेखा के आधार पर ही हम दृष्टिगोचरता ज्ञात कर सकते हैं।
ठीक है, तो मित्रों उम्मीद करता हूँ कि इतना तो फिलहाल अब उसमें बात सवाल लगाना है, तो सवाल आपको यहाँ तो समझ में आएगा नहीं, उसके लिए आपको ब्लैक बोर्ड पर ही हल कराना होगा। लेकिन एक बार हम आपको अगले भाग में अपने तरीके से यानी लगाने लायक आपको इसमें हम अध्ययन आपको कराएंगे। फिर उसके बाद आपको हम जो प्रश्न आवश्यक समझेंगे उसको हम आपको ब्लैक बोर्ड के माध्यम से समझाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो इसका भी एक भाग हम और बनाएंगे, उसके बाद फिर आपको हम ब्लैक बोर्ड पर समझाने वाले लिहाज में, यानी कॉपी आपको यहाँ कंप्लीट करना है, समझना आपको ब्लैक बोर्ड में है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ मित्रों ये भी चैप्टर आपको कुछ हद तक समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए मित्रों। सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दिया कीजिए।